हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ होटल स्टाइल मूंग दाल वड़ों की रेसिपी। होटल वालों के कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं जो वो किसी को नहीं बताते, लेकिन इस वीडियो में बिग साइज़ के मूंग दाल वड़े किस तरीके से बनाए जाते हैं, ऐसे कौन सी टेक्निक हमें यूज़ करना चाहिए, ऐसे कौन से टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं जिसकी वजह से होटल वालों के मूंग दाल वड़े एकदम परफेक्ट और बड़े साइज़ के बनते हैं और हमारे नहीं बनते। तो सारे जो टिप्स एंड ट्रिक्स मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी। अगर आपने वीडियो पूरा फुल वॉच कर लिया तो मेरी हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि इस तरीके से बिग साइज़ के मूंग दाल वड़े आप भी बनाकर रेडी कर सकोगे। अगर आपको वीडियो पसंद आती है ना तो मेरी रिक्वेस्ट है ज़रूर से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए
सबसे पहले हम 200 ग्राम मूंग दाल लेंगे। ये मूंग दाल हमने बिना छिलके के लिए रात भर भिगो देंगे, एक से डेढ़ घंटा छन्नी में रख के इसका सारा पानी निथार लेंगे। अब इसका एक मसाला बनाएंगे। मिक्सी का जार लेंगे, वन टेबल स्पून जो है तो हम ज़ीरा लेंगे, वन टीस्पून काली मिर्च लेंगे, तीन से चार हरी इलायची लेंगे,
एक से दो टुकड़े दालचीनी का लेंगे, चार से पाँच लौंग लेंगे, नमक लेंगे वन टीस्पून, वन से टू टेबल स्पून चीनी लेंगे, वन पिंच सिट्रिक एसिड लेंगे जिसे नींबू सत कहते हैं। नींबू सत ना हो तो वन टीस्पून आमचूर पाउडर ले सकते हैं। धनिया लेंगे टू टेबल स्पून साबुत वाला, वन टेबल स्पून भर के ड्राई पुदीना लेंगे यानी सूखा हुआ पुदीना, वन टेबल स्पून सूखी हुई जो है तो कड़ी पत्ता लेंगे। इसे अच्छी तरीके से पाउडर फॉर्म में बना लेंगे। तो देखिएगा इसका कितना बढ़िया तरीके से मसाला बन चुका है। इस मसाले के आप वड़े हो, चाहे पकौड़े हो, चाहे कोई भी स्नैक्स हो बनाओगे ना, बहुत ही ज़्यादा चटपटे बनेंगे। तो इस तरीके का मसाला अगर आप बनाकर भी स्टोर कर लोगे ना तो हर स्नैक्स में ये काम आएगा आपको, बहुत ही बढ़िया बनकर रेडी होता है। लेकिन इसे फाइन पेस्ट बनाना है। हम मसाले को साइड में रख देंगे। अभी यहाँ पर जो हमारी मूंग दाल है उसमें हम एक बड़ा बोल भरकर जो है तो धनिया पत्ता लेंगे। धनिया पत्ता और आधा मेथी का पत्ता भी ले सकते हो। और फिर दो से तीन प्याज को जो है तो कद्दूकस कर लेंगे, फिर उसका पानी जो है तो निकाल लेंगे, निचोड़ लेंगे जैसा उसके अंदर जितना भी वाटर एक्सेस वो निकाल लेंगे। और फिर जो हमने मसाला बनाकर रखा है चटपटा वाला वो डालेंगे। और अब इन सारी चीज़ों को बढ़िया तरीके से हमें मिक्स करना है ताकि मूंग दाल में, प्याज में ये बढ़िया सा मसाला मिक्स हो जाए। बहुत ही ज़्यादा इस मसाले से जो है तो हमारे बड़े चटपटे बनते हैं। अब हम क्या करेंगे, एक कप लेंगे, आधे से एक कप भर के जो हमारा मसाले वाली दाल है वो निकाल लेंगे। अब इसे एक छोटे मिक्सी के जार में डालेंगे। इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून वाटर और इसे अच्छे तरीके से फाइन पेस्ट बना लेंगे। बिल्कुल भी इसे दरदरा नहीं रखना, इस तरीके से फाइन पेस्ट बनाएंगे। अब हम क्या करेंगे, पेस्ट बनाने के बाद में इसमें छः से सात हरी मिर्च डालेंगे, आठ से दस कलियाँ लहसुन की डालेंगे और एक इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे। और फिर इसे भी जो है तो अच्छी तरीके से हम फाइन पेस्ट बना लेंगे। अब ये जो पेस्ट बना हुआ है ना तो ये हमारी मूंग की दाल में हम डाल देंगे इस तरीके से। और भी कुछ इंग्रेडिएंट्स इसमें डालने के हैं जो secret है। अब इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे। आप वीडियो पूरा देखिए, मैं आपको आगे बताऊंगी और कौन से सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स है। तो इसे अच्छे तरीके से जो है तो मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद में फिर अब हम इसमें क्या करेंगे, जो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है जिससे जो है तो बड़े बड़े साइज़ के बनते हैं वो है बेसन। तो यहाँ पर हम लगभग 200 ग्राम बेसन डालेंगे। जितनी हमें मूंग दाल लेना है ना उतना ही बेसन लेना है। लेकिन एक बात का ख्याल रखना यहाँ पे ज़रूरी है कि जो मूंग दाल में अगर हम ज़रा सा भी पानी रहने देंगे ना तो बेसन की क्वांटिटी ज़्यादा लगेंगी। तो मूंग दाल अच्छी तरीके से नितरी हुई होना चाहिए। तो हमने एक कप बेसन डाला, लगभग सौ ग्राम हमने बेसन इसमें यूज़ कर लिया है। और अच्छी तरीके से अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। फिर से एक कप जो बेसन है वो पूरा हम इसमें डाल देंगे और फिर से अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर रेशो बिल्कुल परफेक्ट है, 200 ग्राम मूंग दाल लगेंगे, 200 ग्राम बेसन लगेगा। सिर्फ हमें मूंग दाल को अच्छी तरीके से जो है तो निथार लेना है, उसमें पानी नहीं रहना चाहिए। अब अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, अब अच्छी तरीके से हाथ को वॉश कर लेंगे और पानी वाले हाथ लेंगे। जब भी हमें इसके वड़े बनाना है ना तो हाथों को पानी लगा हुआ चाहिए या तो फिर ऑयल लगा हुआ चाहिए। तो हमने अच्छी तरीके से हाथ को वॉश कर लिया। अब इसके इस तरीके के बड़े बड़े बोल बनाएंगे, बस इस तरीके के। तो आपको यहाँ पे जितने बड़े साइज़ का मूंग वड़ा चाहिए ना उतने बड़े साइज़ के हमें बोल बनाना है। अगर आपको छोटे छोटे मूंग वड़े चाहिए तो छोटे छोटे बोल बनाना है, लेकिन हमें होटल स्टाइल चाहिए ना तो हम बड़े बड़े मूंग बड़े बड़े बॉल बनाएंगे। अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करेंगे। गैस पर हमने पहले ही कढ़ाई रख दी थी। कढ़ाई में ऑयल इतना डालेंगे कि ये बॉल अच्छी तरीके से डिप हो जाए और ऑयल को अच्छी तरीके से हम गर्म करेंगे। गर्म करने के बाद में फिर हम इसमें इस तरीके से बॉल डालेंगे और पाँच से छः मिनट पकने देंगे। लगभग ये बॉल को थर्टी परसेंट हमें पकाना है, सेवेंटी परसेंट हमें कच्चा रखना है। बस इस तरीके से। अगर आप पूरा पका लोगे तो वड़े अच्छे तरीके से बनेंगे नहीं। बस इस तरीके से अधर कच्चे हमें बना लेना और फुल फ्लेम पर हमें फ्राई करना है, स्लो फ्लेम पर हमें फ्राई नहीं करना। अब ये थर्टी परसेंट कुक हो चुके हैं और थोड़े से गोल्डन भी हो चुके हैं। इसे अब हम निकाल लेंगे और निकालने के बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बताती हूँ। इस तरह से हम पूरे वड़े के बॉल्स जो है तो फ्राई कर लेंगे। अब एक तश्तरी लेंगे जिसे बस्सी कहते हैं, जिसमें चाय पीते हैं ना, वो लेंगे, उससे भी वाटर लगा देंगे और हाथ को भी वाटर लगा देंगे। अब एक बॉल लेंगे और इसे इस तरीके से चपटा कर लेंगे। बस इसी तरीके से फैलाना है। जितना ज़्यादा हमें बड़ा और पतला पसंद है उतना ज़्यादा हम पतला भी कर सकते हैं और बड़ा भी कर सकते हैं इस तरीके से। बिल्कुल भी टूटता नहीं है, ऑयल में जाने के बाद में बिखरता नहीं है और शेप भी बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। तो देखिए हमने इस शेप का बनाया, आपको इससे बड़ा चाहिए और पतला चाहिए तो आप इससे ज़्यादा भी पतला कर सकते हो। तो ये जो अगर बिगनर होंगे तो इस तरीके से वड़े बनाकर एक प्लेट में रख ले और फिर बाद में फ्राई कर ले। लेकिन हमें तो आदत है तो हम एक साथ में ही जहाँ पर फ्राई करते हैं वहीं पर बाउल को चपटा करके इस तरीके से शेप दे देते हैं और फिर बाद में फ्राई कर लेते हैं। तो अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टिप्स, आप गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे, ऑयल को अच्छा गर्म करेंगे, यानी हॉट ऑयल होना चाहिए। स्लो फ्लेम पर ये जो है तो वड़े डालते ही बिखर जाते हैं। तो अच्छी तरीके से गर्म ऑयल में हम वड़े डालेंगे, सात से आठ मिनट में बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो जाते हैं। तो इस तरीके से ब्राउन होने पर हम निकाल लेंगे। ज़्यादा ब्राउन करेंगे ना तो ये रहते रहते भी जो है तो गर्माश की वजह से इसका कलर चेंज होता है। तो गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे। लगभग सात से आठ मिनट लगेंगे हमें फ्राई करते हुए और ये बहुत ही अच्छे तरीके से वड़े जो है तो फ्राई हो जाते हैं, बिल्कुल भी टूटते नहीं है, बिखरते नहीं है। इस रेसिपी को अगर आप फुल वॉच कर लेंगे तो एग्जैक्ट आपके भी पास के वड़े इसी तरीके के बनेंगे। आप कुछ हरी मिर्च लेंगे, हमने इसमें बीच में से चीरा मार लिया और इसे भी उसी गरम गरम ऑयल में डालकर फ्राई कर लेंगे। वड़ों के साथ में और पकौड़ों के साथ में जो है तो हरी मिर्ची का कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया लगता है। तो इस तरीके सारे जो वड़े हम फ्राई कर लेंगे। अब एक सर्विंग डिश लेंगे और इसमें जो है तो वड़े सर्व करेंगे। लगभग आठ से नौ वड़े हमने बना कर कर फ्राई कर लिए, बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही कम बजट में ये वड़े बनकर रेडी होते हैं। तो आई होप गाइज आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।